हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel LKB study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम आपके लाए POLYTECHNIC GTI मैथ्स का चैप्टर फिफ्थ। चैप्टर फिफ्थ क्या है हमारा? महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्त्य। महत्तम समापवर्त यानी कि शॉर्ट में हम उसे क्या कहते हैं? मासा। और लघुत्तम समापवर्त्य को हम शॉर्ट में क्या कहते हैं? लासा। तो हमारे चैप्टर नंबर फिफ्थ क्या है? मासा तथा लासा। तो चलिए इस चैप्टर पर बेस्ड हम क्वेश्चंस स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, व्यंजक x की power four plus three x square minus four तथा x की power four minus four x square plus three का मासा है। हमें इन दोनों व्यंजकों का क्या निकालना है? मासा। और जो हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं उन चार ऑप्शन में से हमें राइट ऑप्शन पर टिक करना है। तो हमारा पहला व्यंजक क्या दिया है? हमारा जो पहला व्यंजक है वो है हमारा x की power four plus three x square minus four. इसके हम क्या करेंगे? फैक्टर फैक्टर कैसे करेंगे? एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई में क्या? वन। अब इस अचर पद की मल्टीप्लाई किससे होगी? वन से, यानी कि फोर की वन से होगी तो क्या हो जाएगा? फोर। फिर फोर होगा हमारे, फोर को हम फोर से कैंसिल करेंगे, फोर वन ज़ा फोर। अभी हमारा एक्स की पावर फोर ऐसे ही, इस थ्री एक्स स्क्वायर को हम क्या लिखेंगे? Plus four x square minus x square minus four, क्योंकि फोर एक्स स्क्वायर में से जब हमारा एक्स स्क्वायर जाएगा हमारा कितना आ जाएगा? थ्री एक्स स्क्वायर। अब ये जो हमारे प्रथम दो पद हैं इसमें हमारे क्या कॉमन है? एक्स स्क्वायर। तो यहाँ हमारे क्या बचा? एक्स की पावर फोर से एक्स स्क्वायर बचा, यहाँ प्लस फोर। इन दोनों में हमारे क्या कॉमन है? इन दोनों में हमारा माइनस वन कॉमन है, तो ये एक्स स्क्वायर प्लस फोर। अभी एक्स स्क्वायर प्लस फोर हमने फिर से कॉमन ले लिया, हमारा यहाँ क्या बचा? एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब दूसरा व्यंजक क्या था हमारा? दूसरा व्यंजक था एक्स की power four minus four x square plus three. अब इसकी मल्टीप्लाई में हम क्या मानेंगे? वन और थ्री की मल्टीप्लाई वन से करेंगे, तो थ्री वन ज़ा थ्री। तो मैं एक्स की पावर फोर ऐसे ही इस माइनस फोर एक्स स्क्वायर को मैं क्या लिखूंगा? माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और minus one x square. Minus three x square minus one x square कितना हो जाएगा? Minus four x square plus three हमारा ऐसे ही। अब ये प्रथम दो पद में हमारे क्या कॉमन है? एक्स स्क्वायर, तो यहाँ हमारे क्या बचेगा? एक्स स्क्वायर माइनस थ्री, इसमें माइनस वन कॉमन, तो ये एक्स स्क्वायर माइनस थ्री। अब एक्स स्क्वायर माइनस थ्री हमारा फिर से कॉमन है, यहाँ हमारा क्या बचा? एक्स स्क्वायर, यहाँ हमारा वन बचा। अब हमें देखना है इन दोनों में मासा, हमें क्या देखना है? मासा इन दोनों व्यंजकों में। तो जो दोनों में कॉमन होगा वो उनका मासा होगा। यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस फोर है, यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस फोर नहीं है, यहाँ x, x square minus three है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर माइनस थ्री नहीं है, मगर यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस वन है और यहाँ भी एक्स स्क्वायर माइनस वन है, तो दोनों में जो कॉमन है वही हमारा क्या होगा? मासा होगा। तो एक्स स्क्वायर माइनस वन ये इन दोनों व्यंजकों क्या हो गया? मासा। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन टू क्वेश्चन टू क्या हमारा व्यंजकों x square minus one comma x cube plus one तथा एक्स क्यूब माइनस वन का लघुत्तम समापवर्त है। हमें इन तीनों व्यंजकों का क्या निकालना है? लघुत्तम समापवर्त यानी कि लासा। और ये जो हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं, हमें इन चार ऑप्शन में से राइट ऑप्शन में टिक करना है हमें। तो हमारा पहला व्यंजक क्या दिया? हमारा पहला व्यंजक दिया एक्स स्क्वायर माइनस वन और इस वन पर भी हम क्या मान सकते हैं? वन की पावर टू यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं a square minus b square क्या होता है? A minus b a plus b तो इस फॉर्मूले से मैं यहाँ पर क्या लिख दूँगा? एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन। अब हमारा दूसरा व्यंजक क्या है? एक्स क्यूब प्लस वन। इस वन पर भी मैं क्या मान सकता हूँ? थ्री पावर। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं a cube plus b cube. क्या होता है हमारा formula? A plus B bracket में a square plus b square minus a b. तो एक्स क्यूब प्लस वन का क्यूब, ये हमारा हो जाएगा x plus one, x square plus one minus x. तीसरा व्यंजक क्या है हमारा? एक्स क्यूब माइनस वन। अब हम एक फॉर्मूला ये भी जानते हैं, a cube minus b cube, bracket में ए माइनस बी, ब्रैकेट में a square plus b square plus a b, a minus b. तो एक्स माइनस वन ब्रैकेट में x square plus one plus x. अब हमें इन दोनों का क्या देखना है? इन तीनों व्यंजकों में लासा देखना है। अभी हमने पिछले वाले कॉमन, पिछले वाले क्वेश्चन में मासा मासा देखा था। मासा क्या होता है? जो कॉमन। अब लासा क्या होता है? कॉमन इंटू अनकॉमन। पहले हमें ये देखना है कि कॉमन क्या है, उसके बाद हमें अनकॉमन भी इसमें लिखना है। जैसे हमारा यहाँ एक्स माइनस वन है, इसमें नहीं है, इसमें है, तो इन दो जगहों का जो एक्स माइनस वन है हमारा एक जगह नोट होगा। अब इसमें एक्स प्लस वन है, इसमें भी एक्स प्लस वन है, इन दो जगहों का यहाँ एक जगह नोट होगा। अब ये अलग है, ये भी अलग है, ये हमारे एक तरह से नोट होंगे। अब ये वाला नोट हो, हो जाएगा x square plus one plus x. अब हमें देखना है इन दोनों में क्या, इनका लासा क्या है। तो ये x minus one, x minus one और ये एक्स माइनस वन और एक्स स्क्वायर प्लस वन, इनसे हमारा क्या बन जाएगा? X cube minus one, x minus one इस वाले टर्म से और इस वाले टर्म से हम क्या लिख देंगे? एक्स क्यूब माइनस वन, और इस वाले टर्म से और इस वाले टर्म से हम क्या लिख देंगे? एक्स क्यूब प्लस वन। अब अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं क्या? A minus b a plus b हमारा क्या होता है? A square minus b square. यहाँ हम ए ए की जगह क्या हमारा एक्स क्यूब है, बी की जगह क्या वन है, तो ए क्यूब होगा यानी कि ए स्क्वायर होगा यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। एक्स की एक्स क्यूब पर पावर टू यानी कि एक्स की पावर सिक्स, वन की पावर टू यानी कि वन। तो इन तीनों का जो लासा आ गया वो क्या आ गया? एक्स की पावर सिक्स माइनस वन। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा।
Question number third, question number third क्या है? एक्स क्यूब माइनस वन तथा एक्स की power four plus x square plus one का मासा होगा। हमें इन दोनों व्यंजकों को क्या निकालना, मासा निकालना। और ये जो हमें चार ऑप्शन दिए गए इन चार ऑप्शन में से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमारा पहला व्यंजक क्या है? एक्स क्यूब माइनस वन, इस वन पर भी हम क्या मान सकते हैं? पावर वन। तो ये हमारा हो गया a cube minus b cube. A cube minus b cube क्या होता है हमारा? ए माइनस बी ब्रैकेट में a square plus b square plus a b. तो इस फॉर्मूले को इसमें अप्लाई कर दूंगा, यहाँ ए की जगह एक्स और बी की जगह वन है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? एक्स माइनस वन ब्रैकेट में एक्स ए स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर प्लस वन का square one plus a b यानी कि एक्स। अब दूसरा व्यंजक क्या, हमारा दूसरा व्यंजक है एक्स की power four plus x square plus one. X की पावर फोर को हम क्या लिख लेंगे? एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ए का स्क्वायर, वन को क्या लिख लेंगे हम? वन का स्क्वायर, यानी कि a square plus b square plus two into a into b. यहाँ कितना था एक्स स्क्वायर, अब यहाँ कितना हो गया टू एक्स स्क्वायर, यानी कि हमने इस एक्स स्क्वायर में एक एक्स स्क्वायर ऐड कर दिया, तो हमें एक एक्स स्क्वायर इसमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। अब ए की जगह यहाँ हमारे क्या है एक्स स्क्वायर, बी की जगह क्या है वन, टू ए बी आगे क्या लगा प्लस, तो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, यहाँ इसे हम लिख लेंगे एक्स का होल स्क्वायर। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं a square minus b square, a minus b bracket में ए प्लस बी, तो इस फॉर्मूले को हम इसमें अप्लाई कर देंगे। यहाँ ए की जगह क्या हमारा x square plus one, b की जगह क्या है एक्स, तो एक बार इसे हम इसे लिखेंगे प्लस में, तो x square plus one minus x, और एक बार इसे माइनस में x square plus one plus x. अब हमें क्या दे, देखना है इन दोनों में मासा दे, देखना है। तो मासा क्या होता है? मासा होता है कॉमन, इसमें और इसमें हमारा क्या कॉमन है? इसमें है हमारा x square plus one plus x common, x square plus one plus x common, तो इन दोनों का मासा क्या हो गया? X square plus one plus x. तो इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा राइट आंसर होगा। Question number fourth, question number fourth क्या है? सेवेंटी टू एक्स की power four plus two four three x comma twenty four x cube minus fifty four x और एटीन एक्स की power four plus fifteen x cube minus eighteen x square का मासा होगा। हम इन तीनों व्यंजकों को क्या निकालना? मासा। और जो चार ऑप्शन दिए गए इसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इन दोनों में हमारा कॉमन क्या है। तो इन दोनों में हमारा एक तो नाइन कॉमन है और एक एक्स कॉमन है। तो यहाँ क्या बचा, जब नाइन से सेवेंटी टू में देंगे डिवाइड कितनी बार में जाएगी, एट बार में, और ये एक्स फोर से जब हमारा एक्स जाएगा कितना बचेगा, एक्स क्यूब। और जब नाइन से टू फोर थ्री में हम देंगे डिवाइड तो हमारी कितनी बार में जाएगी, ट्वेंटी सेवन बार में, और ये एक्स से एक्स हमारा कैंसिल। अब ये नाइन एक्स हमारा ऐसे ही एट हमारा टू का क्यूब होता है और यहाँ एक्स का क्यूब है ही, तो इसे हम क्या लिख देंगे, टू एक्स का होल क्यूब। ट्वेंटी सेवन हमारा किसका क्यूब होता है, थ्री का क्यूब। अब, अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं a cube plus b cube क्या होता है, a plus b ब्रैकेट में A square plus B square minus A B. इस फॉर्मूले को हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो ए प्लस बी ब्रैकेट में ए स्क्वायर यानी कि टू एक्स का square four x square plus B square यानी कि थ्री का square nine minus A B यानी कि टू थ्री या सिक्स एक्स। अब दूसरा हमारा व्यंजक क्या है? दूसरा व्यंजक है twenty four x cube minus fifty four x. अब इन दोनों में क्या कॉमन है हमारा? इन दोनों में हमारा एक सिक्स कॉमन और एक एक्स कॉमन है। तो यहाँ सिक्स भी फोर बार में गया और एक्स स्क्वायर बचा और ये फिफ्टी फोर इसमें नाइन बार में। अब ये हमारा सिक्स एक्स ऐसे ही हमारा, ये फोर एक्स स्क्वायर को हम क्या लिख देंगे? टू एक्स का होल स्क्वायर और इसे नाइन को थ्री का स्क्वायर। अब हम एक फॉर्मूला जानते हैं, A square minus B square क्या होता है? A minus B, A plus B. तीसरा व्यंजक क्या है? तीसरा व्यंजक है एटीन एक्स की power four plus fifteen x cube minus eighteen x square. इन तीनों में हमारा कॉमन क्या है? एक थ्री है और एक एक्स स्क्वायर। तो हमारा क्या बचा यहाँ? Six x square plus fifty, fifteen में ये हमारा कितना बचेगा? फाइव एक्स माइनस सिक्स। जब इस वाली टर्म के हमारे फैक्टर होंगे तो हमारे क्या आ जाएगा यहाँ? थ्री एक्स माइनस टू और हमारे क्या आ जाएगा इधर? टू एक्स प्लस थ्री। अब हमें देखना क्या है? हमें देखना है इन तीनों व्यंजकों को क्या? मासा। मासा मतलब क्या होता है? कॉमन। अब कॉमन हमें देखना है इन तीनों में। यहाँ हमारा नाइन है, यहाँ हमारा सिक्स है, यहाँ हमारा थ्री है। यानी कि इन तीनों में हमारे क्या कॉमन है? एक तो थ्री कॉमन है और एक यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, यानी कि हमारे एक एक्स भी कॉमन है। और यहाँ टू एक्स प्लस थ्री है, यहाँ टू एक्स प्लस थ्री है, यहाँ टू एक्स प्लस थ्री है। तो इन तीनों व्यंजकों का हमारा मासा क्या हो गया? थ्री एक्स ब्रैकेट में टू एक्स प्लस थ्री। तो इस इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर डी है वो हमारा क्या होगा? राइट आंसर होगा। Question number fifth, question number fifth क्या है? व्यंजक फोर वाई की power four x minus nine y square x cube तथा four y square x square plus six y x cube का महत्तम समापवर्तक है। ये हमें दो व्यंजक दिए हैं, हमें इसका क्या निकालना? महत्तम समापवर्तक यानी कि मासा। मासा का मतलब हमें ये देखना है कि इन दोनों में कॉमन क्या होगा। और ये जो हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से हमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमारा जो पहला व्यंजक है वो क्या है? फोर वाई की power four x minus nine y square x cube. सबसे पहले हम देखेंगे कि इन दोनों में कॉमन क्या है। एक है हमारा एक्स कॉमन, दूसरा हमारा वाई स्क्वायर कॉमन है। तो यहाँ हमारा क्या बचा? फोर बचा और हमारा वाई स्क्वायर बचा माइनस यहाँ हमारा नाइन बचा और हमारा एक्स स्क्वायर बचा। ये एक्स वाई स्क्वायर ऐसे हमारा। फोर वाई स्क्वायर को हम क्या लिख देंगे? टू वाई का whole square, nine x square को हम थ्री एक्स का होल स्क्वायर। ये एक्स वाई स्क्वायर। अब a square minus b square हमारे क्या होता है? A minus b, a plus b. दूसरा व्यंजक क्या है? दूसरा व्यंजक हमारा four y square x square plus six y x cube. इन दोनों में क्या कॉमन है? एक तो हमारा टू कॉमन है, दूसरा हमारा एक्स स्क्वायर कॉमन है और हमारा वाई कॉमन है। तो टू से फोर हमारा टू बार में जाएगा और ये वाई एक हमारा यहाँ वाई बचा, प्लस टू से सिक्स हमारा थ्री बार में जाएगा, वाई से वाई गया और यहाँ हमारा एक्स बचा। तो हम, हमें क्या देखना है? इनका मासा, मासा यानी कि कॉमन देखना है। तो यहाँ हमारा एक्स है, यहाँ हमारा एक्स स्क्वायर है, यानी कि यहाँ क्या है हमारा कॉमन एक्स है, यहाँ वाई स्क्वायर है, यहाँ वाई, यानी कि इन दोनों में क्या कॉमन है? वाई। यहाँ two y plus three x है, यहाँ two y plus three x है। तो इन दोनों का, इन दोनों व्यंजकों का मासा क्या हो गया? एक्स वाई ब्रैकेट में two y plus three x, यानी कि इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा राइट आंसर होगा। Question number six, question number six क्या है? X plus two comma x square plus four x plus four तथा x cube plus six x square plus twelve x plus eight का लासा होगा। हमें ये तीन व्यंजक दिए, हमें इसका क्या निकालना है? लासा निकालना है। और ये जो हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं हमें उसमें से राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो हमारा पहला व्यंजक क्या है? एक्स प्लस टू, ये तो हमारे सिंपल हो नहीं सकता, तो ये हमारा ऐसे ही रहेगा एक्स प्लस टू। दूसरा व्यंजक क्या है हमारा? X square plus four x plus four, इस एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई में क्या वन अचर पद यानी कि फोर की मल्टीप्लाई किससे होगी? वन से होगी। तो हमारे कितना आएगा? फोर। फोर को हम क्या लिख देंगे? टू टू सा फोर, यानी कि ये एक्स स्क्वायर ऐसे ही, इस फोर एक्स को हम क्या लिख देंगे? Two x plus two x plus four ऐसे ही। इन दोनों में एक्स कॉमन तो एक्स प्लस टू, इन दोनों में टू कॉमन तो हमारा x plus two, x plus two हमने फिर से कॉमन ले लिया, यहाँ एक्स क्या एक्स बचा, यहाँ प्लस टू बचा। हमारा तीसरा व्यंजक क्या है? X cube plus six x square plus twelve x plus eight. हमारे इस व्यंजक के फैक्टर क्या होंगे? ये जो हमारा व्यंजक है, इस व्यंजक के फैक्टर होंगे x plus two, x plus two, x plus two. अगर आप जानना चाहते हैं कि इसके फैक्टर ये कैसे हुए तो आपको आना चाहिए शेषफल प्रमेय से गुणनखंड करना। इसके फैक्टर सिंपल तरीके से नहीं होंगे, इसके फैक्टर कैसे होंगे? शेषफल प्रमेय से। अगर आप सीखना चाहते हैं शेषफल प्रमेय से गुणनखंड प्रमेय, तो मैंने डिस मैंने वीडियो में इसका लिंक दिया, आप वहां से जाकर ये सीख सकते हैं। क्या शेषफल प्रमेय से गुणनखंड करना, ये हमने फैक्टर किससे करें? शेषफल प्रमेय से।
अब अब इनमें क्या हो, क्या हुआ, हमें क्या देखना है इन तीनों में? लासा देखना। लासा यानी कि पहले हम देखते हैं कि कॉमन क्या है तीनों में। यहाँ x प्लस टू है, यहाँ भी x प्लस टू है, यहाँ भी x प्लस टू है, इन तीनों का एक जगह x प्लस टू। अब यहाँ x प्लस टू है, यहाँ भी x प्लस टू है, इन दोनों का भी एक जगह x प्लस टू। अब सिर्फ ये बचा x प्लस टू, ये हमारा नोट हो जाएगा। अब ये तीन जगह x प्लस टू है, वो भी आपस में इनटू में है, यानी कि मल्टीप्लाई में है, तो ये हमारा कितना हो जाएगा x प्लस टू की होल पावर थ्री। तो इनका लासा क्या हो गया, x प्लस टू की होल पावर थ्री, यानी कि इस क्वेश्चन का जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। Question number seven, question number seven क्या, पद x cube minus x square minus thirteen x minus three comma x square minus six x minus twenty seven तथा x square plus twenty one x plus fifty four का महत्तम समापवर्तक है। यानी कि हम इन तीनों पदों का क्या निकालना है, मासा निकालना, महत्तम समापवर्तक। और ये जो चार ऑप्शन दिए हैं उसमें राइट ऑप्शन में टिक करना है। तो पहला व्यंजक क्या है हमारा, x cube minus x square minus thirteen x minus three. इसके गुणनखंड क्या होंगे हमारे, इसके फैक्टर होंगे हमारे एक्स प्लस थ्री ब्रैकेट में x square minus four x minus one. ये कैसे किए, ये इसके फैक्टर हमने कैसे किए, शेषफल प्रमेय से। शेषफल प्रमेय का सिर्फ शेषफल प्रमेय से गुणनखंड करना आप सबको आना चाहिए। अगर नहीं आता है तो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, वहां जाके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और दूसरा व्यंजक क्या है, x square minus six x minus twenty seven. अब ये अचर पद है, इसकी मल्टीप्लाई किससे होगी, वन से होगी। ट्वेंटी सेवन वन से ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को हम कैंसिल करेंगे थ्री नाइन सा, तो एक्स स्क्वायर ऐसे ही यहाँ माइनस सिक्स एक्स की जगह हम क्या लेंगे, माइनस नाइन एक्स प्लस का three x minus twenty seven. इन प्रथम दो पदों में क्या कॉमन है, एक्स, तो यहाँ हमारा एक्स माइनस नाइन, यहाँ हमारा थ्री कॉमन है तो x minus nine, x minus nine हमने फिर से कॉमन ले लिया, यहाँ हमारा क्या बचा, एक्स प्लस थ्री बचा। अब हमारा तीसरा व्यंजक क्या है, x square plus twenty one x plus fifty four. अब फिफ्टी फोर की मल्टीप्लाई किससे होगी, वन से होगी। अब इसे हम कैंसिल करेंगे किससे, टू से, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा और थ्री नाइन ज़ा, और आगे भी कैंसिल कर रहे हैं इसे, थ्री थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा। हमें कितना लाना है, ट्वेंटी सेवन एक्स, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एट्टीन, एट्टीन और थ्री हमारा ट्वेंटी वन एक्स। तो ये हमारा एक्स स्क्वायर ऐसे ही इस ट्वेंटी वन एक्स की जगह हम क्या लिख देंगे, eighteen x plus three x plus fifty four. अब इन दोनों क्या कॉमन हमारा एक्स कॉमन है तो एक्स प्लस एटीन, इन दोनों हमारा थ्री कॉमन है, थ्री से थ्री गया एक्स बचा, थ्री से फिफ्टी फोर में डिवाइड कितनी बार में जाएगी, एटीन बार में। अब एक्स प्लस एटीन हमने फिर से कॉमन लिया तो यहाँ हमारा क्या बचा, एक्स प्लस थ्री बचा। हमें क्या देखना, मासा देखना, मासा का मतलब कॉमन, इन दोनों में कॉमन क्या है, तीनों में। पहला व्यंजक है इसमें एक्स प्लस थ्री है, दूसरे व्यंजक में भी एक्स प्लस थ्री है, तीसरे में भी एक्स प्लस थ्री है।
अब पहले में x square minus four x minus one है, ये दूसरे में नहीं है, ये तीसरे में नहीं है। तो इन तीनों में जो कॉमन है वो हमारा क्या है, सिर्फ एक्स प्लस थ्री है। तो यानी कि इन दोनों का मासा क्या हो गया, एक्स प्लस थ्री। तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा।